बच्चों, आज हम कक्षा 12 व्यवसाय अध्ययन के अध्याय 11 विपणन के अंतर्गत ब्रांडिंग, पैकेजिंग एवं लैबलिंग पर चर्चा करेंगे। देखिए, हमने विपणन मिश्र के एक तत्व उत्पाद पर चर्चा की थी और ये उत्पाद के तीनों ही महत्वपूर्ण अंग हैं। किसी भी उत्पाद को जब बाजार में लाया जाता है तो उससे पहले ब्रांडिंग की जाती है, उसकी पैकेजिंग की जाती है, उसकी लेबलिंग की जाती है और इन्हीं के बारे में आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे। पहले प्रारंभ करते हैं ब्रांडिंग से। देखिए बच्चों, ब्रांडिंग क्यों की जाती है किसी उत्पाद की? ताकि उस उत्पाद के बारे में पहचान आसानी से की जा सके। इसके संबंध में विपणनकर्ता को महत्वपूर्ण निर्णय लेना होता है कि वह अपने उत्पाद को किसी साधारण नाम से बेचे या वह किसी ब्रांड नाम से अपने उत्पाद को बाजार में उतारे। देखिए, इसको समझ लेते हैं। एक साबुन होता है नहाने का साबुन। साबुन बनाने वाली बहुत सारी कंपनियां होती है जो नहाने का साबुन बनाया करती है। अब वह चाहे तो अपने उत्पाद को नहाने के साबुन के नाम से बाजार में उतार दे। कई सारी कंपनियां हैं जो कि इस प्रकार के प्रोडक्ट बाजार में लाती है, लेकिन आपने देखा होगा कंपनी अपने उत्पाद को एक अलग ही नाम देती है, जैसे लक्स साबुन, इसी प्रकार डव, लाइफ बॉय, इसी प्रकार डेटॉल, ये सभी नहाने के साबुन हैं। देखिए, ये अलग-अलग कंपनियों के उत्पाद हैं जो कि अपने उत्पाद को एक अलग ब्रांड नाम देकर बाजार में लेकर आती है। वे अपने ब्रांड चिन्ह के अंतर्गत इन उत्पादों को बेचने का कार्य करती है। अभी जैसे मैं कहूं कि मैंने एक कार खरीदी है, मैंने एक कार खरीदी है, तो अब आप सभी के मन में एक बात आएगी, सर ने कौन सी कार खरीदी है, क्योंकि बाजार में कई कंपनियों की अलग-अलग ब्रांड की कारें हैं। मैं ये कहूं कि मैंने मारुति की कार खरीदी है, मारुति कंपनी की कार खरीदी है, तो भी प्रश्न उठेगा, इसके भी कई ब्रांड हैं। देखिए, मारुति के कई ब्रांड होते हैं, अल्टो, अल्टो 800, के टेन, स्विफ्ट, इस प्रकार से इसके कई ब्रांड बाजार में हैं। अब जब तक हम किसी ब्रांड का नाम नहीं लेंगे तब तक उसके बारे में हम नहीं सोच पाएंगे। अभी मैं कह दूं कि मैंने महिंद्रा की थार खरीदी है, महिंद्रा की थार गाड़ी खरीदी है, तो सभी के दिमाग में थार का मॉडल आ जाएगा कि थार किस प्रकार की होती है और वह गाड़ी मेरे द्वारा खरीदी गई है। तो देखिए, एक विपणनकर्ता को भी यह तय करना पड़ता है कि वह अपने उत्पाद को साधारण नाम से बेचे, नहाने के साबुन के नाम से बेच रहा है या वह कोई कार बेचने वाला है, वह कार के नाम से बेच रहा है, तो यह हो गए साधारण नाम। तो वह अपने उत्पाद को इन नामों से बेचे या फिर वह किसी ब्रांड नाम से अपने उत्पाद को बाजार में उतारे, क्योंकि ब्रांड नाम उस उत्पाद के बारे में पहचान सुनिश्चित कर देते हैं और उपभोक्ता उस ब्रांड नाम के बारे में जानने के बाद ब्रांडेड वस्तुओं को खरीदने के लिए अग्रसर होते हैं। आइए इसे और अच्छी तरीके से समझ लेते हैं। उत्पाद के संबंध में किसी भी विपणनकर्ता को जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण निर्णय लेना होता है वह ब्रांड के संबंध में होता है। उसे यह निर्णय लेना होता है कि फर्म के उत्पादों का विपणन किसी ब्रांड के नाम से किया जाए या फिर सामान्य नाम से किया जाए। देखिए, जो उत्पाद वह बाजार में ला रहा है वह किसी ब्रांड नाम के अंतर्गत लेकर आए या फिर साधारण नाम से वह अपने उत्पाद को बाजार में उतारे। उदाहरण, नहाने का साबुन या लाइफ बॉय। देखिए, नहाने का साबुन और लाइफ बॉय जिसके बारे में हमने अभी चर्चा की है, इस तरीके से ये ब्रांड नाम तय किया जाता है कि हमें अपना उत्पाद किसी ब्रांड नाम से लाना है या फिर साधारण नाम से बाजार में उतारना है। यदि उत्पादों को उनके लाक्षणिक नाम से बेचा जाता है तो विपणनकर्ताओं को अपने प्रतियोगियों के उत्पादों से अंतर करना कठिन हो जाता है। देखिए, जैसे मोबाइल है, यदि सभी मोबाइल कंपनियां मोबाइल के नाम से ही उत्पाद को बाजार में लाती है तो अन्य जो प्रतियोगी कंपनियां हैं, प्रतियोगी फर्में हैं, उनके उत्पादों से मुकाबला करना आसान नहीं हो पाता। तो अन्य प्रतियोगियों के मुकाबले अपने उत्पाद को आसानी से बेचने के लिए अलग-अलग कंपनियों के द्वारा अपने अलग-अलग ब्रांड नाम तय किए जाते हैं। आपने एप्पल का मोबाइल देखा होगा, उस पर अलग चिन्ह होता है। आपने सैमसंग का मोबाइल देखा होगा, आपने नोकिया का मोबाइल देखा होगा, आपने अन्य कंपनियों माइक्रोमैक्स के मोबाइल देखे होंगे। सभी के अलग-अलग चिन्ह अंकित होते हैं, अलग-अलग ब्रांड नाम होते हैं और उनके तहत ही वे अपने उत्पाद बाजार में उतारने का कार्य करते हैं। तो देखिए, सभी अलग-अलग ब्रांड नाम के साथ अपने उत्पादों को बाजार में उतारते हैं। इसीलिए अधिकांश विपणनकर्ता अपने उत्पादों को कोई खास नाम दे देते हैं, जिससे कि उनके उत्पादों को अलग से पहचाना जा सकता है तथा प्रतियोगी उत्पादों से भी उनका अंतर किया जा सकता है। तो इसके लिए जो विपणनकर्ता होता है वह अपने उत्पादों को अलग नाम दे देता है। देखिए, यहाँ एक चीज और है कि जैसे सैमसंग कंपनी मोबाइल बनाती है तो यह अलग-अलग तरीके के, कई तरीके के मोबाइल बाजार में उतारती रहती है, तो सभी के नाम यह बदलती रहती है। सैमसंग कंपनी के जो अलग-अलग ब्रांड हैं उनके अलग-अलग नाम होते हैं, A fifty, A fifty A, एस, इस प्रकार से उनके नाम बदलकर बाजार में लाए जाते हैं। इसी प्रकार मारुति गाड़ी जो है बाजार में आती है, लेकिन अल्टो के नाम से अलग आती है, अल्टो के टेन के नाम से अलग आती है, अल्टो 800 के नाम से अलग आती है, स्विफ्ट के नाम से अलग आती है, स्विफ्ट डिजायर के नाम से अलग गाड़ी बाजार में आती है। तो ये जो ब्रांड नाम होते हैं इनसे हम उस वाहन के बारे में पहचान सकते हैं, उस उत्पाद के बारे में आसानी से पहचान स्थापित कर सकते हैं। किसी उत्पाद को नाम, चिन्ह अथवा कोई प्रतीक आदि देने की प्रक्रिया को ब्रांडिंग कहते हैं। अब ब्रांडिंग होती क्या है? किसी भी उत्पाद को अलग नाम दे देना, कोई चिन्ह दे देना या कोई प्रतीक दे देना, यह प्रक्रिया होती है ब्रांडिंग। ब्रांड यहां पर है जैसे लाइफ बॉय, ब्रांड नाम क्या हो गया? लाइफ बॉय, और ब्रांड चिन्ह आपके सामने प्रदर्शित है, लाइफ बॉय का यह ब्रांड चिन्ह है, यह आपके सामने है। इस प्रकार से ब्रांड होता है, ब्रांड नाम होता है, ब्रांड चिन्ह होता है और एक होता है ट्रेडमार्क। जब यह पंजीकृत कराया जाता है तो जो रजिस्टर्ड होता है वह ट्रेडमार्क भी होता है। आइए इनके बारे में भी जान लें। ब्रांड, ब्रांड नाम शब्द, चिन्ह, प्रतीक अथवा इनमें से कुछ का मिश्रण है, जिसका प्रयोग एक विक्रेता अथवा विक्रेता समूह के उत्पादों, वस्तु एवं सेवाओं की पहचान बनाने के लिए किया जाता है। देखिए, आपने नाइकी के जूते खरीदे होंगे, क्या चिन्ह है इसका? इसका इस प्रकार का चिन्ह होता है, इस प्रकार का इसका क्या होता है? चिन्ह होता है, जिसके बारे में हम सभी जानते हैं। इसी प्रकार आप मैकडोनल्ड्स जाते हैं, वहां पर इस प्रकार का चिन्ह आपको मिलता है, एम बना हुआ मिलता है। तो ये क्या होते हैं? ये या तो नाम हो सकता है, या कोई चिन्ह हो सकता है, या कोई शब्द हो सकता है, या कोई प्रतीक चिन्ह हो सकता है। आप मारुति के कारों पर इस प्रकार का चिन्ह देखते हैं, ये एस बना हुआ होता है, तो ये क्या है? उसका एक चिन्ह है कि यह मारुति की कार है। इससे इन वस्तु एवं सेवाओं का प्रतियोगियों के उत्पादों से अंतर किया जा सकता है। देखिए, जब भी नाइकी कंपनी अपने उत्पाद बाजार में लाती है तो वह इस प्रकार का चिन्ह उस पर अंकित करती है। इससे यह पता होता है कि यह जो जूता है यह नाइकी कंपनी का है। इसी प्रकार अन्य कंपनियां भी अपने उत्पादों पर अपने चिन्ह को अंकित करती है, जिससे यह पता चलता है कि यह इस कंपनी का ब्रांड है और इससे अन्य प्रतियोगी फर्मों से उनकी तुलना आसानी से की जा सकती है, उस उत्पाद को आसानी से पहचाना जा सकता है। उदाहरण बाटा, लाइफ बॉय, डनलप।
ब्रांड नाम, ब्रांड का वह भाग जिसे बोला जा सकता है ब्रांड नाम कहलाता है। देखिए, दो चीजें होती है, एक तो होता है ब्रांड नाम और एक होता है ब्रांड चिन्ह। ब्रांड नाम को बोला जा सकता है और ब्रांड चिन्ह को बोला नहीं जा सकता। तो ब्रांड नाम क्या होता है? जिसे बोला जा सकता है। दूसरे शब्दों में ब्रांड नाम एक ब्रांड का मौखिक भाग है। उदाहरण एशियन पेंट, लाइफ बॉय, यह ब्रांड नाम है जिसे हम बोल सकते हैं। तीसरा है ब्रांड चिन्ह। ब्रांड का वह भाग जिसे पुकारा नहीं जा सकता लेकिन जिसे पहचाना जा सकता है। देखिए, उत्पादों पर कुछ ऐसे चिन्ह अंकित कर दिए जाते हैं जिनसे जो ग्राहक होता है वह उस उत्पाद के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेता है, यह किस कंपनी का है और इसकी कैसी क्वालिटी होगी, क्योंकि जो भी ब्रांडेड कंपनियां होती है उनके बारे में लोगों को जानकारियां पहले से ही प्राप्त होती है, वे उसके बारे में जानकारी रखते हैं। तो ब्रांड चिन्ह जो होता है वह पुकारा नहीं जा सकता, इसे पहचाना जा सकता है। यह एक प्रतीक, आकार, अलग रंग अथवा शब्दों की बनावट के रूप में होता है। यह अलग प्रतीक होता है, यह कोई आकार हो सकता है, अलग रंग हो सकता है अथवा शब्दों की बनावट के रूप में होता है। ट्रेडमार्क, देखिए ट्रेडमार्क जब भी कोई बड़ी कंपनी अपने उत्पाद बाजार में लाती है तो वह जो चिन्ह उस पर अंकित करती है उसको ट्रेडमार्क प्राप्त करके उसका एकाधिकार प्राप्त कर लेती है, उसे रजिस्टर्ड करवा लेती है। तो आपने कई उत्पादों पर टीएम देखा होगा, कई उत्पादों पर आपने आर और उस पर गोला देखा होगा। देखिए, जब तक पंजीकरण के लिए आवेदन किया होता है तब तक उस पर टीएम अंकित होता है और जैसे ही वह पंजीकृत हो जाता है उस पर आर लिखकर उसको गोले में बंद कर दिया जाता है। जैसे आपने एलजी के उत्पादों को, को देखा होगा, उस पर इस तरीके का चिन्ह होता है और यहां पर छोटा सा आर लिखा होता है, यानी यह चिन्ह सिर्फ एलजी कंपनी ही काम में ले सकती है, यह रजिस्टर्ड है। ब्रांड अथवा उसके किसी भाग को यदि कानूनी संरक्षण प्राप्त हो जाता है उसे ट्रेडमार्क कहते हैं। यह संरक्षण किसी अन्य फर्म द्वारा इसके प्रयोग के विरुद्ध मिलता है और यह क्यों मिलता है? ताकि अन्य फर्म उस चिन्ह का प्रयोग ना कर सके। जिस फर्म ने अपने ब्रांड का पंजीयन करा लिया है उसे इसके उपयोग करने का एकाधिकार प्राप्त हो जाता है। जिस भी फर्म ने अपने ब्रांड का पंजीयन करा लिया है उसे उसका एकाधिकार प्राप्त हो जाता है। ऐसी स्थिति में देश में कोई अन्य फर्म इस नाम अथवा चिन्ह का प्रयोग नहीं कर सकती। कोई भी दूसरी फर्म उस चिन्ह का प्रयोग नहीं कर सकती, उस नाम का प्रयोग नहीं कर सकती। जिसके पास उसको काम में लेने का अधिकार है, एकाधिकार है, वही उसे काम में ले सकती है। मान लीजिए आपकी फर्म है और आपने अपना कोई लोगो बना लिया है कि मेरी फर्म का लोगो इस प्रकार का रहेगा। तो अब इसको अगर आपने रजिस्टर्ड करवा लिया है तो इस प्रकार का लोगो कोई दूसरी फर्म काम में नहीं ले सकती, इसे सिर्फ आप ही काम में ले सकते हैं। तो इस प्रकार से यह पंजीकरण कराया जाता है, ट्रेडमार्क प्राप्त किया जाता है। ब्रांडिंग के कारण पैकेजिंग, लेबल, कानूनी संरक्षण आदि की लागत के कारण वस्तु की लागत में वृद्धि हो जाती है। फिर भी इसमें विक्रेता एवं उपभोक्ता दोनों को अनेक लाभ हैं। देखिए, जब भी ब्रांडिंग का कार्य किया जाता है तो एक ब्रांड नाम लेने के लिए प्रक्रिया अपनानी पड़ती है, उसको पंजीकृत कराना पड़ता है, कानूनी औपचारिकताएं पूरी करनी पड़ती है, पैकेजिंग और लेबलिंग का कार्य करना पड़ता है। इससे वस्तु की लागत में वृद्धि हो जाती है, उसका मूल्य बढ़ जाता है और इससे विक्रेता, देखिए विक्रेता को भी बेचने में बड़ी कठिनाई होती है, ग्राहक को भी खरीदने में बड़ी कठिनाई होती है, लेकिन दोनों को ही लाभ प्राप्त होते हैं क्योंकि वे नकली वस्तुओं से बच जाते हैं। यदि किसी अन्य कंपनी द्वारा उसी प्रकार का चिन्ह लगाकर उत्पाद बेचने की कोशिश की जाती है तो उस पर कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। कोई भी अन्य कंपनी पंजीकृत जो उत्पाद है, ब्रांडेड जो वस्तुएं हैं, उनकी नकली वस्तुएं नहीं बेच सकती। तो इससे विक्रेता को भी लाभ हो जाता है और उपभोक्ता को भी लाभ प्राप्त होता है। ब्रांडिंग के क्या लाभ हैं? उत्पाद में अंतर्भेद करने में सहायक। देखिए, ब्रांडिंग के कारण आप विभिन्न उत्पादों में अंतर्भेद कर सकते हैं। कई प्रकार की गाड़ियां बाजार में हैं, कई प्रकार के मोबाइल बाजार में हैं। आप उन पर जो चिन्ह अंकित होते हैं, जैसे एप्पल पे इस प्रकार का चिन्ह आपने देखा होगा, कटे हुए सेब का चिन्ह आपने देखा होगा, तो इससे आप पहचान जाएंगे कि यह एप्पल का मोबाइल है, आईफोन है। और इसी प्रकार सैमसंग के ऊपर सैमसंग लिखा होता है, तो इससे आप पहचान जाएंगे कि यह मोबाइल क्या है, सैमसंग कंपनी का है। तो इससे आप उस ब्रांड की वस्तु के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं और जो उत्पाद होते हैं उनमें भेद करने में सक्षम हो पाते हैं। विज्ञापन एवं प्रदर्शन कार्यक्रमों में सहायक। देखिए, विज्ञापन करने में इन ब्रांड नाम से बड़ी आसानी प्राप्त होती है। आप न्यूज़पेपर देख लें, आप टीवी देख लें, रेडियो पर आप सुन लें किसी विज्ञापन को, आपको आसानी से पता लग जाएगा यह विज्ञापन किसका है, क्योंकि उसमें ब्रांड नाम का प्रयोग किया जाता है, ब्रांड चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। उपभोक्ता आसानी से पहचान सकता है, उत्पाद को आसानी से उपभोक्ता द्वारा पहचाना जा सकता है, उत्पादों की स्थायी पहचान बन जाती है और ये जो चिन्ह होते हैं ये उत्पादों की स्थायी पहचान बन जाते हैं। इसके बारे में, उस उत्पाद के बारे में आसानी से जानकारी प्राप्त की जा सकती है।
एक अच्छे ब्रांड नाम की विशेषताएं। देखिए, एक उचित ब्रांड का नाम तय करना बहुत ही जटिल कार्य होता है। एक उचित ब्रांड के नाम का चयन करना सरल नहीं होता। एक बार किसी ब्रांड नाम का चयन कर लिया जाता है एवं उत्पाद को इस नाम से बाजार में उतार दिया जाता है तो इसके पश्चात इसको बदलना कठिन हो जाता है। जब विपणनकर्ता एक बार अपने किसी उत्पाद को किसी ब्रांड नाम के साथ बाजार में उतार देता है तो उसे बदलना आसान नहीं होता, उस ब्रांड नाम के साथ ही उसे आगे बढ़ना होता है। इसलिए प्रथम बार में ही सही ब्रांड का चयन करना चाहिए। इसलिए विपणनकर्ता को पहली बार में ही सही ब्रांड नाम, ब्रांड चिन्ह का प्रयोग करना चाहिए। ब्रांड के नाम का चयन करते समय जिन बातों को ध्यान में रखना चाहिए वह निम्नलिखित है। पहला, ब्रांड नाम संक्षिप्त होना चाहिए। इसका उच्चारण करना, बोलना, पहचान करना एवं याद करना सरल होना चाहिए। देखिए, जो भी ब्रांड नाम तय किया जाए वह बहुत ही छोटा होना चाहिए। जैसे लाइफ बॉय, यह ब्रांड नाम है। इसी प्रकार एप्पल, यह भी ब्रांड नाम है। सैमसंग ब्रांड नाम है। इसी प्रकार अल्टो 800, अल्टो, अल्टो के टेन, ये ब्रांड नाम है। थार, यह ब्रांड नाम है। देखिए, ये छोटे-छोटे ब्रांड नाम होते हैं जिनसे उत्पादों को बेचना बहुत ही आसान हो जाता है। तो इससे क्या होता है, उस उत्पाद का जो नाम है वह सभी लोग आसानी से पहचान सकते हैं, साथ ही उसको आसानी से बोला भी जा सकता है, उसको लिखा भी आसानी से जा सकता है। याद करने में भी ये आसान और सरल होने चाहिए। ब्रांड ऐसा हो इससे उत्पाद के लाभ एवं गुणों का पता लगे। यह उत्पाद के कार्यों के अनुरूप होना चाहिए। देखिए, ब्रांड नाम जो भी तय किया जाए वह ऐसा हो जिससे उत्पाद के लाभों के बारे में जानकारी मिल जाए, उत्पाद के गुणों का पता आसानी से चल जाए। ऐसे ब्रांड नाम का चयन करना चाहिए। ब्रांड नाम भिन्नता लिए होना चाहिए और जो ब्रांड नाम है वह भिन्नता लिए हुए होना चाहिए। ये नहीं है कि कई सारे उत्पाद हैं उनका एक ही आपने ब्रांड नाम दे दिया। देखिए, उसके अंदर विभिन्नता होनी चाहिए, उनके अंदर अंतर होना चाहिए ताकि जो उत्पाद है उनमें अंतर्भेद किया जा सके। ब्रांड नाम ऐसा हो कि उसे पैकिंग, लेबलिंग की आवश्यकताओं, विज्ञापन के विभिन्न माध्यम एवं विभिन्न भाषाओं में अपनाया जा सके। देखिए, ब्रांड नाम ऐसा होना चाहिए जिसे पैकिंग पर आप पैकिंग पर अंकित कर सके, लेबलिंग पर आप उसे अंकित कर सके, साथ ही साथ विज्ञापन करने में भी आसानी हो। ये नहीं है कि उस ब्रांड नाम को आप विज्ञापन में प्रदर्शित नहीं कर सकते हो, तो विज्ञापन में भी आसानी से आप प्रदर्शित कर दे, तो इस प्रकार का आपका ब्रांड नाम होना चाहिए। ब्रांड का नाम पर्याप्त लोच वाला हो, जिससे कि उत्पाद श्रृंखला में जिन नए उत्पादों को जोड़ा जाए उनके लिए भी इसे उपयोग में लाया जा सकता है। और ब्रांड का नाम लोच वाला होना चाहिए, ताकि यदि उत्पाद श्रृंखला में कोई अन्य उत्पाद जुड़ता है तो उसके लिए भी उसे काम में ले सकें। तो लोचशीलता रखने वाला ब्रांड नाम हो, ऐसा भी आप कर सकते हैं, ऐसा ब्रांड नाम भी तय किया जा सकता है। पैकेजिंग, देखिए किसी उत्पाद के सफल विपणन में पैकेजिंग का महत्वपूर्ण योगदान होता है। इससे उत्पाद सुरक्षित रहता है, उत्पादों की पहचान सुनिश्चित हो जाती है। जो अन्य कंपनियों के उत्पाद होते हैं उनसे आसानी से इनमें भेद किया जा सकता है। देखिए पैकिंग क्यों आवश्यक है? पहले खुले में उत्पाद मिला करते थे, खुले में ही उत्पादों को बेचा जाता था। इससे जो उत्पाद होते थे वे दूषित हो जाया करते थे। वे क्या है, दूषित हो जाते थे, उन पे धूल के कण गिरते थे, उन पे कई बार मिट्टी गिर जाती थी, मक्खियां आकर बैठती थी, इससे उत्पाद दूषित हो जाते थे, वो काम में लाने लायक नहीं होते थे। ऐसे उत्पादों को लेकर ग्राहक क्या होते थे, बीमार पड़ जाते थे। धीरे धीरे इन्हें सुरक्षित रखने के लिए इनकी पैकिंग की जाने लगी। अब आप बाजार जाएं और दुकानदार आपको तेल जो आप खरीदने गए हैं तो वह खुले में दे दे, तो आप कैसे लेकर आएंगे, कोई हाथों में तो लेकर नहीं आएंगे। इसी प्रकार यदि आप कोल्ड ड्रिंक लेने के लिए गए हैं, अब वह आपको कोल्ड ड्रिंक हाथों में तो नहीं दे देगा, वह उसे किसी न किसी तरीके से पैक करके अवश्य देगा। तो पहले जहां खुले में किसी बर्तन में दिया जाता था या किसी थैली के अंदर पैक करके दिया जाता था, तो उससे समस्या रहती थी, ग्राहक को भी समस्या रहती थी और विक्रेता को भी समस्या रहती थी। ऐसी समस्याओं से बचने के लिए उत्पादों को पहले से ही पैक करके बेचा जाने लगा है। उन्हें बोतल में या फिर पॉलीपैक में पैक करके बेचा जाने लगा है। आप बाजार से ऑयल लेने जाते हैं तो विभिन्न प्रकार की बोतलों में वह आपको मिलता है। 100 ग्राम की बोतल भी आपको मिलेगी, 200 ग्राम की भी मिलेगी, 250 ग्राम की भी मिलेगी, आधा किलो की भी मिलेगी और 1 लीटर की बोतल भी आपको मिल जाएगी। और इसी प्रकार पॉलीपैक भी आपको आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं। तो देखिए, ये आपकी सुविधा के लिए ही बाजार में उपलब्ध होते हैं। इससे ग्राहकों को कई प्रकार की सुविधाएं प्राप्त होती है। विक्रेता को भी बेचने में बड़ी आसानी होती है इन पैकेजिंग से, ताकि ग्राहक आसानी से उन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाए। आप कल्पना कीजिए कि जो कोलगेट है वह अगर खुले में हो तो कैसा होगा। आप कुछ कोलगेट को ट्यूब में से निकालकर बाहर रख दीजिए, थोड़ी देर बाद वह सूख जाती है। तो उसे सूखने से बचाने के लिए जो उत्पादक है उसका, उसने उसे ट्यूब में बंद किया ताकि वह लंबे समय तक चल सके। इस प्रकार उत्पादों को सुरक्षित रखने के लिए इन्हें पैकिंग में पैक किया जाता है। आपने अंकल चिप्स खाई होगी, देखिए वह अच्छे तरीके से पैक होकर उत्पादक के यहाँ से उपभोक्ता तक पहुँचती है। जिस शेप में उत्पादक ने उसे काटा होता है चिप्स को, उसी शेप में एक उपभोक्ता तक वह पहुँचती है बिल्कुल सुरक्षित रूप से। यह सब पैकिंग का ही कमाल होता है। आइए इसे देख लेते हैं। पैकेजिंग का अर्थ है किसी उत्पाद के डब्बे के आवरण को डिजाइन करना एवं उसका उत्पादन कार्य करना। किसी उत्पाद के डब्बे को, किसी उत्पाद को कैसे रखा जाएगा, उसके आवरण को सुनिश्चित करना और उसकी डिजाइन को तैयार करना, यह होता है पैकेजिंग में। पैकेजिंग की कई उत्पादों के सफल विपणन अथवा इसकी असफलता में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। देखिए, जो ये पैकेजिंग होती है ये उत्पादों को सफल बनाने और असफल करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। यदि पैकेजिंग बहुत अच्छे तरीके से की गई है तो उत्पाद आसानी से बाजार में बिक जाता है, वह सुरक्षित तरीके से उपभोक्ता तक पहुँच जाता है। यदि उसकी पैकिंग सही तरीके से नहीं की गई है तो वह उपभोक्ता तक पहुँचने पहुँचते ही खराब हो जाता है। तो पैकेजिंग किसी भी उत्पाद के विपणन में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है, उसकी सफलता में, उसकी असफलता में इसकी भूमिका होती है। कुछ सफल उत्पादों की सफलता के कारणों में पैकेजिंग की महत्वपूर्ण भूमिका है। उदाहरण के लिए मैगी नूडल, अंकल चिप्स। देखिए, ये ऐसे उदाहरण हैं जिनकी सफलता में उनकी पैकिंग का बहुत बड़ा रोल है। यदि एक साधारण पैकिंग के अंदर अंकल चिप्स को बाजार में उतारा जाता तो जिस तरीके से उसे काटा गया था, जिस तरीके से चिप्स को बनाया गया था, उस तरीके से वह उपभोक्ता तक नहीं पहुँच पाती और इससे उपभोक्ता उसका जो सही तरीके से प्रयोग नहीं ले पाता। लेकिन चूँकि उसकी पैकिंग अच्छे तरीके से की जाती है, इसलिए वह उपभोक्ता तक उसी रूप में पहुँचती है जिस रूप में उसे तैयार किया गया था। पैकेजिंग के स्तर, देखिए पैकेजिंग के तीन स्तर होते हैं। पहला होता है प्राथमिक स्तर, दूसरा द्वितीयक स्तर और तीसरा तृतीयक स्तर। प्राथमिक स्तर आपके सामने प्रदर्शित है। यह एक टूथपेस्ट की ट्यूब है, इसके अंदर कोई जो टूथपेस्ट है वह भरा हुआ है। अब देखिए इसमें आसानी से वह सुरक्षित रह सकता है क्योंकि इसके अंदर न तो बाहरी हवा लगेगी और बाहरी प्रदूषण से भी यह दूषित होने से बच जाता है। प्राथमिक पैकेज, इसका अभिप्राय उत्पाद की सीधी पैकेजिंग से है। कुछ मामलों में प्राथमिक पैकेज में ही वस्तुओं को तब तक रखा जाता है जब तक कि उपभोक्ता उनका उपयोग न करे। देखिए, इनमें जो प्राथमिक पैकेज होता है उसमें तब तक उपभोक्ता उस वस्तु को रखता है जब तक वह उसका उपयोग न कर ले। जैसे मोजों के लिए प्लास्टिक के पैकेट, मोजों को प्लास्टिक के पैकेट में डाल देते हैं, जब तक हम उसे नहीं पहनेंगे तब तक वह उसी प्लास्टिक के पैकेट में ही पड़ा रहता है। जबकि कुछ मामलों में उत्पाद के समाप्त होने तक उसे इन्हीं में रखा जाता है और कुछ मामलों में उत्पाद के समाप्त होने तक उसे उसी पैकिंग में रखा जाता है। जैसे टूथपेस्ट हो गया, शेविंग क्रीम हो गई, आप उसी पैकेट में उसे रखते हैं जिसके अंदर वह बंद होकर आई थी। टूथपेस्ट की ट्यूब, माचिस की डब्बी आदि। माचिस की जो तीलियां होती है उसको भी उसी डब्बी के अंदर रखा जाता है जब तक कि सारी तीलियां काम में नहीं आ जाती। इस ट्यूब में से जब तक सारी टूथपेस्ट काम में नहीं ले ली जाएगी तब तक वह इसी में रहेगी। तो यह होता है प्राथमिक पैकेज। दूसरा है द्वितीयक पैकेजिंग। यह सुरक्षित रखने के लिए एक अतिरिक्त परत होती है जिसे उस समय तक रखा जाता है जब तक कि इसका उपयोग प्रारंभ न हो जाए, जैसे टूथपेस्ट का बॉक्स। देखिए, टूथपेस्ट की जो ट्यूब होती है उसको एक बॉक्स में रखकर बेचा जाता है ताकि ग्राहक आसानी से उसे खरीद सके, उसे उठाकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाए। लेकिन इसमें तब तक रखा जाएगा जब तक कि उसका उपयोग प्रारंभ न कर दिया जाए। तीसरा है परिवहन के लिए पैकेजिंग, इसे तृतीयक पैकेजिंग भी कहा जाता है। इससे अभिप्राय एक और पैकेजिंग से है जो संग्रहण, पहचान अथवा परिवहन के लिए आवश्यक है। इस प्रकार के कार्टून के बॉक्स में काफी सारे जो टूथपेस्ट के डिब्बे होते हैं उनको रख दिया जाता है और एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जाता है। आसानी से देखिए, संग्रह करने में भी आसानी हो गई, पहचानने में भी आसानी हो गई और परिवहन में भी बहुत ही सुविधा इससे प्राप्त हो जाती है। तो ये थे पैकेजिंग के तीन स्तर। उदाहरण के लिए एक टूथपेस्ट निर्माता वस्तुओं को फुटकर विक्रेता को 10, 20 अथवा 30 की इकाई की तय लगाकर बक्सों में भेजता है। देखिए, जो निर्माता होता है वह कई अधिक संख्या में जो विक्रेता होते हैं उन तक अपने उत्पादों को भेजने का काम करता है। 10 की संख्या में, 20 की संख्या में, 30 की संख्या में यदि वो एक एक पैकेट भेजेगा तो बहुत सारा उसको समस्या का सामना करना पड़ेगा। इससे बचने के लिए वह तृतीयक पैकेजिंग के रूप में कार्टून के अंदर वस्तुओं को जमाता है और विक्रेता तक पहुंचाने का कार्य करता है।
पैकेजिंग का महत्व, देखिए पैकेजिंग का अब क्या महत्व है। पहला है स्वास्थ्य एवं स्वच्छता बनाए रखने का ऊंचा होता स्तर। जो देश के लोग हैं वे अपने स्वास्थ्य की ओर ध्यान देने लगे हैं, स्वच्छता पर ध्यान देने लगे हैं, इसलिए वे अब खुले में जो उत्पाद बिका करते हैं उनको खरीदना कम पसंद करती हैं। वे पैकिंग वाले उत्पाद ही अधिक मात्रा में खरीदना पसंद करते हैं। देश में लोगों का जीवन स्तर ऊंचा होता जा रहा है, जिसके कारण अधिक से अधिक लोग अब पैक की हुई वस्तुएं ही खरीदते हैं। इससे वस्तुओं में मिलावट की संभावना कम से कम रहती है और जो पैकिंग वाली वस्तुएं होती है उनमें मिलावट की संभावना कम से कम होती है। जो खुले रूप में बाजार में बिकती है उनमें मिलावट की संभावना बहुत अधिक हो जाती है। दूसरा, स्वयं सेवा दुकानों में विक्रय हेतु। देखिए आजकल स्वयं सेवा वाली दुकानें बहुत प्रचलित हो गई है। वहां उपभोक्ता जाता है, अपनी पसंद की वस्तु को चुनता है और अपने साथ ले लेता है, बाद में उसका बिल भुगतान करता है। आप कहीं शॉपिंग मॉल में जाते हैं, कहीं शोरूम में जाते हैं, वहां पर आप खुद वस्तुओं को उठाते हैं और अपने साथ कैरी करते हैं और अंत में जाकर उसका बिल भुगतान कर लेते हैं। देखिए अब यदि कोई वस्तु खुले में हो तो बहुत कठिनाई हो जाएगी आपके लिए उस वस्तु को एकत्र करना, तो वहां पर आपको हर वस्तुएं पैकिंग में ही उपलब्ध हो जाती हैं। स्वयं सेवा फुटकर दुकानों के कारण व्यक्तिगत विक्रय के माध्यम से बिक्री संवर्धन की पारंपरिक भूमिका अब पैकेजिंग निभा रही है। देखिए पहले तो क्या होता था, जो विक्रेता होता था वह वस्तु को पैक करके आपको दे देता था, वही वही तोलता था और वही आपको पैक करके दे देता था। लेकिन अब ऐसा करना संभव नहीं है, क्योंकि ज्यादातर दुकानें अब स्वयं सेवा वाली हो गई हैं, वहां खुद को ही आपको पैक करना होता है। तो ऐसे में जो ये पैकेजिंग है इससे बहुत मदद मिलती है। तीसरा, नवीनता के अवसर। पैकेजिंग के लगातार बढ़ते उपयोग से इस क्षेत्र में शोधकर्ताओं को नवीनता का अवसर प्राप्त हुआ है। औषधि, पेय पदार्थ परिणाम स्वरूप उत्पादों के विपणन की संभावनाओं में वृद्धि हुई है। देखिए जो औषधि है, पेय पदार्थ है, इनको किस तरीके से पैक किया जाए कि उपभोक्ता आसानी से उसको पहचान भी सके और उसको खरीदने में रुचि भी ले सके, इसके लिए अलग-अलग प्रकार की जो नवीनता है वह लाई जा रही है पैकेजिंग के क्षेत्र में। जो विपणन करता है वह शोधकर्ताओं के साथ मिलकर नए-नए पैकिंग के तरीके खोज रहे हैं, नए-नए तरीकों से उत्पादों को पैकेजिंग करके बाजार में उतार रहे हैं। उत्पादों का विभेदीकरण, देखिए उत्पादों का विभेदीकरण करने में भी पैकेजिंग महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। पैकेज का रंग, आकार, पदार्थ आदि के कारण ग्राहक उत्पाद की गुणवत्ता में अंतर को सही रूप में समझ पाता है। उदाहरण, रंग रोगन का तेल, बालों का तेल। एक जगह तेल रखा हुआ है, अब उसकी पैकिंग के आधार पर ही हम यह तय कर सकते हैं कि यह रंग रोगन का तेल है, यह बालों में लगाने वाला तेल है या ये खाने के काम में लेने वाला तेल है। तो यह पैकेजिंग ही अलग अलग उन उत्पादों में अंतर्भेद करने का काम करती है। तो इससे भी ग्राहकों को बहुत सरलता प्राप्त होती है। पैकेजिंग के कार्य, अब पैकेजिंग के कार्य क्या हैं? देखिए, उत्पाद की पहचान करना, उत्पाद की पहचान करना, पैकेजिंग उत्पादों की पहचान करने में बहुत सहायता करता है। उदाहरण कोलगेट, पॉन्ड्स क्रीम, जो पैकेजिंग होती है उससे ही उत्पाद के बारे में जानकारी प्राप्त हो जाती है। यह कोलगेट है, यह पॉन्ड्स क्रीम है, यह शेविंग क्रीम है, यह परफ्यूम है, इसके बारे में हमें पैकिंग देखकर ही, उसका पैकेट देखकर ही पता चल जाता है। उत्पाद संरक्षण, पैकेजिंग वस्तु को नष्ट होने, रिसने, चोरी चले जाने, नुकसान पहुंचाने, जलवायु के प्रभाव से सुरक्षा प्रदान करता है। देखिए, पैकेजिंग के कारण जो उत्पाद है उसके रिसने का खतरा खत्म हो जाता है, उसके चोरी चले जाने, उसके टूटने, इस प्रकार के खतरे खत्म हो जाते हैं, उस उत्पाद के नष्ट होने का खतरा खत्म हो जाता है। साथ ही यदि जलवायु में कोई परिवर्तन होता है उससे भी उत्पाद सुरक्षित रहता है। इसके लिए हम बिस्किट का उदाहरण ले सकते हैं। देखिए, यदि बिस्किट की पैकिंग सही तरीके से नहीं है, वह खुले में बेचा जा रहा है, तो जैसे ही मौसम परिवर्तित होगा, बरसात का मौसम आएगा, तो उसमें सीम आ जाएगी और बिस्किट खराब हो जाएंगे। तो उनकी पैकिंग जो होती है वह इस प्रकार की होती है कि उन्हें जलवायु के में परिवर्तन से भी सुरक्षा प्रदान करती है। वस्तुओं के संग्रहण, वितरण एवं परिवहन के दौरान इस प्रकार की सुरक्षा की आवश्यकता होती है। और जो यह सुरक्षा है यह वस्तुओं को सुरक्षित रखने में, संग्रहण करने में, उनके वितरण में और परिवहन में लाभ प्रदान करने का कार्य करती है। तीसरा, उत्पाद के उपयोग में सरल। देखिए, पैकेज का आकार और जो स्वरूप होता है इससे उत्पाद को उपयोग में लेना बहुत ही सरल हो जाता है। आपने नमकीन का पैकेट देखा होगा, आराम से आप उसे खोल सकते हैं और उसमें से नमकीन निकालने के बाद उसी पैकेट में उसे वापस से बंद कर सकते हैं। तो आप आसानी से उन उत्पादों को काम में ले सकते हैं। उत्पाद प्रवर्तन, प्रवर्तन के उद्देश्य से भी पैकेजिंग का उपयोग किया जाता है। प्रचार करने में भी ये जो पैकेजिंग होती है ये सुविधा प्रदान करती है। चकाचौंध करने वाली रंग योजना, फोटो या फिर छपी हुई फोटो का उपयोग क्रय के समय ध्यान आकर्षण के लिए किया जा सकता है। देखिए, आपने पार्ले जी बिस्किट देखा होगा, उस पर एक बच्चे की तस्वीर छपी होती है। तो यह क्या है, ध्यान आकर्षण करने के लिए छपी होती है और यह पैकेजिंग पर आराम से लोगों तक जानकारी पहुंचाने के लिए यह छापी जाती है कि यह बच्चों के लिए बहुत लाभदायक है। इस तरीके से जो रंग योजना होती है, जो फोटो होती है या फिर छपी हुई फोटो का उपयोग करके क्रय को बढ़ाने का काम किया जाता है।
आगे है लेबलिंग। देखिए, यह भी महत्वपूर्ण होता है किसी उत्पाद की बिक्री को बढ़ाने के लिए। यदि लेबल अच्छे तरीके से तैयार किया गया है तो ग्राहक आसानी से उत्पाद को पहचान लेता है, उससे उसे कई प्रकार की जानकारियाँ प्राप्त होती है। यहाँ पर आपके सामने एक लेबल दिया गया है और इसके अंदर उत्पाद के बारे में समस्त प्रकार की जानकारी है। देखिए, यहाँ पर एमआरपी लिखी हुई है कि यह जो उत्पाद है इसकी एमआरपी कितनी है, कितने रुपए इसकी प्राइस है। साथ ही साथ इसे कब इसे पैक किया गया था, जैसे इसे नवंबर 2021 में पैक किया गया था तेरह चालीस पर, यानी एक बजकर चालीस मिनट पर इसे पैक किया गया था। इसी प्रकार यह लॉट नंबर भी यहाँ दिया हुआ है, कौन सा इसका लॉट नंबर था। साथ ही इधर इसको बनाने वाली कंपनी का नाम भी यहाँ दिया हुआ है। इसी प्रकार यह बेस्ट बिफोर 18 मंथ्स भी यहाँ लिखा हुआ है, कब तक यह बढ़िया रहेगी यह भी यहाँ लिखा हुआ है, इसका वेट भी यहाँ लिखा हुआ है और बनाने वाला जो फर्म है उससे संबंधित अन्य जानकारियां भी यहाँ पर दी हुई है। तो देखिए, यह जो लेबलिंग है यह उत्पाद के बारे में हमको कई प्रकार की जानकारियां प्रदान करने का काम करती है। साथ ही यहाँ पर यह भी लिखा होता है कि इसे किस प्रकार से काम में लिया जाना है, यानी उत्पाद को कैसे हम काम में ले सकते हैं, इसके बारे में हमें जानकारी होती है। देखिए, मूल्य के बारे में जानकारी मिल गई है, भार के बारे में जानकारी मिल गई है, इसको पैक करने की तिथि के बारे में जानकारी मिल गई है, यह कब तक अच्छा रहेगा, बेस्ट बिफोर 18 मंथ्स, इसके बारे में भी हमें जानकारी मिल गई है, उत्पाद को कैसे काम में लिया जाना है इसके बारे में भी हमें जानकारी मिल गई है, साथ ही इसकी निर्माता कंपनी के बारे में भी हमें जानकारी मिल गई है और इसमें यदि कोई समस्या है तो हमें कस्टमर केयर के नंबर भी यहाँ पर दिए हुए होते हैं, जिनके बारे में भी हमें इस लेबल से जानकारी मिल जाती है। तो यह जो लेबलिंग है यह भी उत्पाद के विक्रय में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। लेबल उत्पाद पर एक सरल सी पर्ची लगाने जो गुणवत्ता या मूल्य जैसी कुछ सूचनाएँ दिखाती है से लेकर जटिल ग्राफिक्स जो ब्रांड उत्पादों के पैकेज पर होते हैं होती है। देखिए, लेबलिंग क्या है, यह एक छोटी सी पर्ची भी हो सकती है और एक बड़े रूप में छपी हुई सूचना भी हो सकती है, जिससे उस उत्पाद के बारे में हमें जानकारी प्राप्त होती है। लेबल उत्पाद के संबंध में विस्तृत जानकारी देते हैं, जैसे उत्पाद के घटक, भार, मूल्य, निर्माण की तिथि, उपयोग समाप्ति की तिथि एवं उपयोग पद्धति आदि। इनके बारे में हमें लेबल से जानकारी मिलती है।
उत्पाद का विवरण एवं विषय वस्तु। देखिए क्या क्या जानकारी मिलती है। उत्पाद का विवरण मिलता है और विषय वस्तु के बारे में जानकारी मिलती है। लेबल का एक महत्वपूर्ण कार्य उत्पाद की उपयोगिता, उपयोग करने में सावधानियां तथा इसके घटकों का वर्णन करना होता है कि भाई उत्पाद को जो हम काम में ले रहे हैं उसके लिए हमें क्या-क्या सावधानी रखनी है, किस-किस प्रकार से हमें उसका उपयोग करना है और किस तरीके से हम उसका उपयोग कर सकते हैं, इसके बारे में सारी जानकारी हमें उस पर लिखी हुई मिलती है। यदि आप किसी कंपनी का कोई उत्पाद खरीदते हैं तो उसके पैकेट पर ही आपको लेबल लगा हुआ मिल जाएगा कि यह फाइव स्टार है, फोर स्टार है, थ्री स्टार है, इसको किस प्रकार से उपयोग में लेना है, इसके लिए किस तरीके की आपको व्यवस्थाएं करनी होगी, ये सारी जानकारी आपको उस पर लिखी हुई मिल जाती है। उत्पाद अथवा ब्रांड की पहचान कराना, देखिए लेबल से उत्पाद और ब्रांड की पहचान भी आसानी से हो जाती है। लेबल का दूसरा महत्वपूर्ण कार्य उत्पाद अथवा ब्रांड की पहचान कराना है। किसी उत्पाद के लेबल से अनेक पैकेजों में से अपने पसंद के ब्रांड की पहचान की जा सकती है। आप बाजार गए हैं, वहां से आपको चिप्स खरीदनी है। देखिए अब आप जो उत्पाद बाजार में लगे हुए हैं उनमें से अपनी पसंद के उत्पाद को आसानी से लेबल के माध्यम से पहचान सकेंगे, उसकी पैकिंग के माध्यम से पहचान सकेंगे। आप अंकल चिप्स को भी ले सकेंगे, वहां पर आपको अंकल चिप्स भी मिल जाएगी, वहां पर आपको लेज भी मिल जाएंगी, वहां पर आपको अन्य कंपनियों के प्रोडक्ट भी मिल जाएंगे। आप आसानी से जिस कंपनी का आपको उत्पाद लेना है उसका लेबल देखकर आप उसे क्रय कर सकते हैं। आप चाहे तो ये लें, आप चाहे तो ये लें या अन्य कंपनी का उत्पाद लें, और उसको देखकर, लेबल को देखकर आप आसानी से क्रय के संबंध में निर्णय ले सकते हैं। अन्य सामान्य समान सूचनाएं जो लेबलों पर दी जाती है वे है निर्माता का नाम, पता, पैक करते समय वजन, उत्पादन तिथि, अधिकतम फुटकर मूल्य एवं बैच संख्या। ये सारी जानकारियां लेबल पर दी जाती हैं। उत्पादों का श्रेणीकरण, लेबल उत्पाद को विभिन्न श्रेणियों में वर्गीकृत करता है। यहां पर चित्र के माध्यम से हमने इसे प्रदर्शित किया है। ये एक कंपनी के विभिन्न उत्पाद हैं जिनके माध्यम से चाय बाजार में बेची जाती है। देखिए ताजमहल के नाम से भी चाय बेची जाती है, रेड लेबल, इसी प्रकार ताजा, थ्री रोजेज के नाम से, इस प्रकार अलग-अलग नामों से चाय बाजार में लाई जाती है। तो ये लेबल होते हैं, इनसे हमें पता चलता है कि इसकी क्या क्वालिटी है। एक ताजा चाय है, एक रेड लेबल है, एक ग्रीन लेबल है, एक येलो लेबल है। इस तरीके से अलग-अलग लेबल में चाय प्रदर्शित की जाती है, बेची जाती है।
लेबल उत्पाद को विभिन्न श्रेणियों में वर्गीकृत करता है, अलग-अलग श्रेणियों में वर्गीकृत करने का कार्य करता है। सभी की क्वालिटियां, चूंकि सभी का लेबल अलग-अलग है तो सभी की क्वालिटी अलग-अलग होगी। विपणनकर्ता उत्पाद को विशिष्टताओं अथवा गुणवत्ता के आधार पर विभिन्न वर्गों में बांट देते हैं। चाय की विभिन्न किस्मों के कुछ ब्रांड पीले, लाल एवं नीले लेबल वर्गों में बांटकर बेचे जाते हैं, जैसे ब्रुक बॉन्ड चाय। देखिए, ब्रुक बॉन्ड चाय जो होती है वह पीले, लाल, नीले अलग-अलग जो पैकेट होते हैं उनमें बेची जाती है। यहाँ भी आप देख रहे होंगे कि जो ये उत्पाद है चाय का, यह अलग-अलग पैकेट में, अलग-अलग डिजाइन के पैकेट में बेचा जाता है और इस पर अलग-अलग लेबल लगे होते हैं। उत्पाद के प्रवर्तन में सहायता, सही रूप से अनुरूपित लेबल ध्यान आकर्षित करता है एवं इसके कारण भी लोग वस्तु का क्रय करते हैं। देखिए, यह लोगों का ध्यान आकर्षित करने का कार्य भी करते हैं और लोग भी इसकी ओर आकर्षित होते हैं, इसकी ओर आते हैं, इसको क्रय करने का निर्णय लेते हैं। ये देखिए, यह भी एक प्रोडक्ट दिया हुआ है, इसका चित्र देखेंगे तो इस पर भी अलग रंग दिया हुआ है, अलग डिजाइन दी हुई है, जिससे लोग इसको देखेंगे, इसकी तरफ आकर्षित होते हैं। हम कई उत्पादों के लेबल पर बिक्री संवर्धन संदेश देखते हैं, जैसे कि 40% अतिरिक्त मुफ्त या फिर अन्य वस्तु बिल्कुल मुफ्त अथवा 15 रुपए बचाएं। आप इनके लेबल पर अलग से देखते हैं, यहाँ देखिए, यहाँ लिखा हुआ है 40% एक्स्ट्रा। तो ये क्या है, उत्पाद पर लिखा होता है, जिससे जो ग्राहक हैं वे इन संदेशों को देखकर इनकी ओर आकर्षित होते हैं। किसी पर लिखा होता है 15 रुपए बचाएं, किसी पर लिखा होता है 50% मुफ्त प्राप्त करें, इस तरीके से लिखा होता है। या कईयों पे लिखा होता है 1+1, एक के साथ एक फ्री, इस प्रकार के ऑफर भी इन पर अंकित होते हैं। कानून सम्मत जानकारी देना, देखिए लेबलिंग के माध्यम से कानून सम्मत जानकारियां भी प्रदान की जाती है, जैसे स्मोकिंग किल्स, इस प्रकार की जानकारी जो स्मोकिंग करने वाले उत्पाद हैं, सिगरेट इत्यादि हैं, उन पर अंकित होते हैं। लेबलिंग का एक और महत्वपूर्ण कार्य कानूनी रूप से अनिवार्य सूचना देना है, जैसे सिगरेट अथवा पान मसाले के पैकेटों पर संवैधानिक चेतावनी, सिगरेट पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, खतरनाक अथवा जहरीले पदार्थों में लेबल पर उचित सुरक्षा संबंधी चेतावनी की आवश्यकता होती है। जो खतरनाक होते हैं, जो जहरीले पदार्थ होते हैं, उन पर कानूनी जानकारियां होनी आवश्यक है। चेतावनी से संबंधित जो जानकारी होती है वह देनी आवश्यक होती है, यह कानूनी प्रावधान होता है। जैसे तंबाकू से मुंह का कैंसर होता है, यह जो भी तंबाकू उत्पाद होते हैं उस पर अंकित होता है, यानी तंबाकू खाना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। साथ ही स्मोकिंग किल्स, इस प्रकार के उत्पादों पर अंकन किया जाता है जो कि स्मोकिंग के काम में आते हैं। तो ये जो है चेतावनी देने का काम करते हैं कि ग्राहक ऐसे उत्पाद ना खरीदें क्योंकि ये स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होते हैं। बच्चों, आज हमने ब्रांडिंग के बारे में जाना, आज हमने पैकेजिंग के बारे में जाना, आज हमने लेबलिंग के बारे में जाना। ये तीनों ही उत्पाद के विक्रय को बढ़ाने के काम में आते हैं। यदि अच्छे तरीके से ब्रांडिंग की गई है, अच्छे तरीके से पैकेजिंग की गई है उत्पाद की, अच्छे तरीके से उसकी लेबलिंग की गई है, तो वह अधिक से अधिक संख्या में ग्राहकों को ऐसे उत्पादों को क्रय करने के लिए आकर्षित करने का काम करती है। आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।